Hey guys, welcome back to my channel. Guys, आज मैं Redmi की सबसे बड़ी नोट सीरीज के आने वाले फ़ोन के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग स्पेक्स बताने वाली हूँ, जो कि हाल ही में लीक हुए हैं। और गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे हर नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो गाइस, चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं।
फाइनली गाइस, Realme की सेवन सीरीज़ को इंडिया में लॉन्च कर दी गई है, जो कि प्राइस रखी गई है बहुत ही शॉकिंग है। गाइस, जो प्राइस रखी गई है बहुत ही अच्छी रखी गई है, वो भी अच्छे स्पेक्स के साथ, जो मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं था। बट फाइनली गाइस, Realme का सबसे बड़ा टक्कर देने वाला कॉम्पिटिटर है वो है Redmi, और Redmi की फ्रेंड फॉलोइंग काफ़ी ज़्यादा है। इसका रीज़न ये है कि Redmi जो है काफ़ी अच्छी प्राइसिंग के साथ इंडिया में लॉन्च करती है और Redmi है वो पाँच साल से नंबर वन स्मार्टफोन का खिताब अपने नाम करके बैठी है। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि Redmi की जो नोट सीरीज़ है वो बहुत ही अमेजिंग है और उसके अंदर हमें ऐसे स्पेक्स देखने को मिलते हैं जो मार्केट में हमें किसी भी स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलते हैं। पर लास्ट स्मार्टफोन जो था Redmi Note 9 series था, जिसने हमें बहुत ही डिसअपॉइंटिंग किया था क्योंकि इसके अंदर हमें कोई भी खास स्पेसिफिकेशन देखने को नहीं मिले थे और प्राइसिंग भी बहुत ही ज़्यादा हाई देखने को मिले थे। इस बार Redmi की Note 10 सीरीज़ होने वाली है वो काफ़ी अमेजिंग होने वाली है। और यहाँ पर जो Redmi Note 10 का हैंडसेट का पिक सामने निकल कर आया है, जहाँ पर ये कंफर्म हो चुका है कि Redmi Note 10 के अंदर MediaTek Dimensity 820 का पावरफुल चिपसेट देखने को मिलने वाला है, जो एक बजट फ्रेंडली चिपसेट होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको Redmi Note 10 का कंफर्म स्पेसिफिकेशन, प्राइस और लॉन्च डेट बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले बात करें डिवाइस के परफॉर्मेंस के बारे में, तो जो यहाँ पर परफॉर्मेंस निकल के आया है काफ़ी अमेजिंग है, क्योंकि आपको MediaTek Dimensity 820G का पावरफुल चिपसेट देखने को मिलता है, जो एक बजट प्राइसिंग के लिए डेवलप किया गया है। तो MediaTek यहाँ पर काफ़ी अमेजिंग काम कर रही है और Redmi भी उसका बखूबी फ़ायदा उठा रही है। और हाल ही में Realme ने अपने Realme V3 को चाइना में अंडर रुपीज़ टेन थाउजेंड के अंदर लॉन्च किया था MediaTek Dimensity 720 के पावरफुल चिपसेट के साथ, जो ऑलरेडी एक 5G chipset है। तो यहाँ पर भी Redmi पीछे नहीं हटने वाली है। Redmi उससे भी पावरफुल चिपसेट ऑफर करेगी, वो भी अच्छी प्राइसिंग के साथ। और ये डिवाइस इंडिया में 5G के साथ देखने को मिल सकता है। उसके साथ अगर बैटरी की बात की जाए तो 5000 mAh की पावरफुल बैटरी 33 वोल्ट के फास्ट चार्जर के साथ आपको देखने को मिलेगी इस डिवाइस में। अब उसके साथ ही दोस्तों बात करते हैं इस डिवाइस के एक और फीचर के बारे में, तो वो है डिस्प्ले। तो यहाँ पर जो डिवाइस के पिक्स निकल के आए हैं, यहाँ पर फ्रंट में आपको एक पंच होल सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, यानी कि आपको Realme 7 के जैसे एक पंच होल सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, जिसमें आपको 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलेगा। उसके साथ ही बात करें इस डिवाइस के बैक साइड की, तो बैक साइड पर जो कैमरा है जो कंफर्म हो चुका है, वहाँ पर आपको 48 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो गाइस कुछ कंफर्म स्पेसिफिकेशन निकल के आई थी। सो गाइस क्या आप इस डिवाइस के आने तक का वेट करोगे या नहीं, ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। लास्ट में बात करूँ इस डिवाइस की प्राइसिंग के बारे में तो अप्रोक्स 15 से सोलह हज़ार के बीच में देखने को मिलेगी चाइना में। पर बात करो इंडिया की तो इंडिया में आपको अप्रोक्स सत्रह हज़ार से अठारह हज़ार के बीच में देखने को मिल सकती है। सो फाइनली बात करें लॉन्च डेट की तो सितंबर के लास्ट वीक तक इस डिवाइस को लॉन्च किया जा सकता है। और इंडिया में बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस है कि अक्टूबर महीने में Redmi Note 10 सीरीज को इंडिया के अंदर भी देखने को मिल जाए।
सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। गाइस आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching guys, my name is Dhara, this is Tech War. मैं आपको मिलूंगी अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।